आज हम आपको धर्ती पर घटित हुई कुछ ऐसी अद्भुद और आश्चारे से भरी घटनाओं के बारे में बताने जा रहे हैं चिने देखकर ना सिर्फ आप हैरान रह जाएंगे बलकि आपको कुदरत के करिश्मे का एक अलग ही नसारा देखने को मिलेगा जो आपके होश उड़ा देगा इसलिए वीडियो को लास तक जरूर देखें क्योंकि आपने ऐसी घटनाएं आज से पहले कभी नहीं देखी हूँ संडोग संडोग एक ऐसी वातवर्ने घटना है जो किसी के भी होश उड़ा देगी दरासल ये एक ऐसी अद्बुत घटना है जिसमें सूरज की रोशनी एक तैदूरी के बाद रिफलेक्ट होकर कुछ इस तरह की आकर्टी बना देती है जिसे संडोग कहा जाता है ये घटना भारत में कम ही देखने को मिलती है क्योंकि ये घटना जादा तर बरफीली जगाओ पर ही घटित होती है भर्फ के कर्ण हवा में ज़्यादा होने पर वे सूरज की रोशनी को रिफलेक्ट कर देते हैं और फिर कुछ इस तरह का नजारा देखने को मिलता है ये घटना सिर्फ सूरज के डूबने और उगने के टाइम पर ही देखी जा सकती है मर्मूरेशन अगर आपको आस्मान में कुछ ऐसा देखने को मिले तो इससे डरने की जरूरत नहीं है दरासल ये सिर्फ एक छोटा पक्ची है जिसे हम मैना के नाम से भी जानते हैं जो काफी सारी संख्या में एक साथ उड़कर एक सतरह की आकरती बना देता है जो बेहद ही अदभुद और खुबसूरत लगती है लेकिन अदभुद होने के साथ साथ ये खतरनाक भी होते हैं जो किसानों की फसलों को खा जाते हैं इसकी उड़ने की छमता इतनी तेज होती है जिससे ये आपस में कभी नहीं टकराते अगर सच मुझ ऐसा हो जाए तो आप क्या करेंगे हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा हाला कि ऐसा सच में हुआ है हाल ही में किसी जगह पर बाड़ाने की वजह से जमीन में रहने वाली मक्डियों ने बाहर निकल कर हर तरफ अपना घर बना लिया जिसकी चपेट में सभी पेड़ पोदे जाड़ियां सब कुछ ढग गया और ये देखने में बिलकुल किसी हॉलिवुड मूवी का सीन लग रहा था आस्मान में लहरों की तरह चलने वाले बाडलों को एजिटेटिट वेब कहा जाता है इन्हें ये नाम 1951 में मिला था इस तरह के बाडल देखने में काफी डरावने होते हैं एक खास तरह के बाता वर्णिया परिस्थिती पैदा होने पर इस तरह के बाडल देखे जाते हैं 2015 में जॉर्जिया के आस्मान में इस तरह के खौफनाक बादल देखे गए थे वैग्यानिकों की माने तो इस तरह के बादलों से इंसानों को कोई खत्रा नहीं है बस ये देखने में ही काफी डरावने लगते हैं तो ये थी प्राकरती की कुछ अद्बुद और आश्चार जनक घटनाएं आपको ये घटनाएं कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें जादे से जादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें